यदि आप किसी इस्तिरी से मुहबबत करते है यदि आप किसी इस्तिरी से प्यार करते है अगर किसी इस्तिरी से अगर आप प्यार करते है मुहबबत करते है लेकिन इस्तिरी आपको भेलू नहीं देती है आप अपने परिसान रहते है उसकी प्यार को पाने के लिए अगर आप प्यार को पाना चाहते है इस्तिरी का प्यार को अगर आप पाना चाहता है अगर आप इस्तिरी को अपने प्यार में गुलाम बना करके रखना चाहते है तो आप दो पीस जो है लाल मिर्च जो है एहाँ पर डाल दो इस्तिरी जीवन भर आपका प्यार में मधोस हो जाएगी दो पीस लाल मिर्च आप अगर डाल देते हैं तो इस्तिरी आपका प्यार में जीवन भर के लिए मधोस हो जाएगी और आपका प्यार में गुलामी करेगी आज मैं एक ऐसी असरदार एक ऐसी सक्तिसाली एक ऐसी चमतकारी अनमोल वसीकरन टोटके बताने जा रहा हूँ इस टोटके के दुआरा आप किसी भी इस्तिरी को अपने मुहबत में आप दिवारा बना सकते हैं किसी भी इस्तिरी को आप अपने प्यार में तड़पा सकते हैं आखिर वो लाल रंग के मिर्च को आपको कहां डालना है और की समय डालना है मैं सारे कुछ आपको विस्तार पुरवक बताने जा रहा हूँ आप मेरे वीडियो पर आखरी तक बने रहे वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो एक लाइक अवस्य कीजिएगा और कॉमेंट वक्स पर जा करके जायमा कामख्या जरूर रिखे ताकि माता कामख्या की किरपा आपके उपर सदा के लिए बनी रहे नमस्कार मित्रो मैं हुतांत्रे चंदन सास्त्रे आप सभी को मेरे तंत्रमंत्र टोने तोटके चैनल में हार देख स्वागत है मित्रो आज जो मैं बसी क करने का चमतकारी टोटके बताने जा रहा हूं ये काफी सकती साली और घर बैठे दूर से आप किसी को भी अपने मुहबत में आप दिवारा बना सकते हैं किसी भी साधी सुदा इस्तिरी हो किसी भी कुवार इस्तिरी हो चाहे किसी भी इस्तिरी को जो है आप अपने प्यार में गुलामी गुलाम बना सकते हैं आप उसे अपने दिवारा बना करके रख सकते हैं आप उसे अपने प्यार में तलपा सकते हैं यह बहुत ही सकती साली टोटके बाई बताने जा रहा हूं और इस टोटके को कई से करना है किस समय करना है किस दिन करना है मैं सारे उपाय आपको ब सरय मिर्च ताने वाले सारे इंटेस का आप तक पहुंच जाए और आप हमारे मिल्च के उपर में आप उस इस्तिरी का नाम लिखेगा जिसको आपको मुहपत में दिवाना बनाना हो उस इस्तिरी का नाम एक मिल्च के उपर लिखेगा लाल रंग का मिल्च में आप उसमें काला रंग का मारकर कलम से लिखेगा एक मिल्च में आप अपना नाम लिखेगा औ और दोनों मिल्स को आप नाम लिखिने के बाद एक दूसरे के साथ में सटा करके उसमें काला रंग का धागा उसमें लपेट करके आप साथ गाठे लगा करके आप रात को सोने से पहले अपने सीरहने के पास रख करके सोईएगा और सुवा सुवा उठ करके आप नहा धो करके आप दोनों मिल्स को ले जा करके साथ बर उस इस्तिरी का नाम ले करके आपको किसी भी चूहे का बील या किसी भी साप का बील में जा करके उसको आपको डाल देना है बस इतना कर देना है इतना करने से ही बिडा मंत्र का ये काम है इतना करने से ही आपको 12 घंटा होते होते वो इस्तरी आपको प्यार में दिवानी हो जाएगी वो आपका प्यार में मध्धोस हो जाएगी वो जीवन बर आपका गुलावी करेगी यह बहुती सक्ति सालिटोटके है इसे आप जरूर आजमाएं आपको सफलता मिलेगी इसी आसार उमीद के साथ फिलाल मैं आपसे बिदा लेता हूँ हरहार महादेब जैस्चिरी महाकाल जै मातारा आप मेरे वीडियो को सेर करें अपने मित्रों के भी सेर करें अपने दोस्तों के भी सेर करें ताकि उसको भी इस वीडियो का लाब मिले मैं इसी आसा के साथ फिराल मैं आपसे बिरा लेता हूँ